हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज कॉम्प्लेक्स नंबर की लास्ट क्लास है आपके लिए और इसके बाद एनसीईआरटी से हमारा पूरा कॉम्प्लेक्स नंबर खत्म हो जाएगा। इस साल आपके स्क्वायर रूट का टॉपिक कट चुका है आपके कोर्स में से, तो इस साल हम वो नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। बाकी जो भी बच गया अब आज मिसलेनियस में से आज मैं उसे खत्म करा दूंगा। तो चलिए एक एक करके शुरू करते हैं। हाँ जी बच्चों, जैसे मैं क्वेश्चन नंबर सबसे पहले फर्स्ट करवा रहा हूं, आयोटा की पावर 18 प्लस 1 अपॉन में आयोटा की पावर 25 का होल क्यूब। इसको सॉल्व करना है बच्चों, हमें इवेलुएट करना है, ठीक है। करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। आयोटा की पावर 8, 18, 18 के बारे में शायद मैंने आपसे बताया था कि भाई 4 से पहले इसको डिवाइड करो, क्योंकि हमें पता है कि आयोटा की पावर 4 पर हम 1 बना सकते हैं। तो आयोटा की पावर 4 पे 4 4 जा 16 और बच गया 2। तो it means इसको हम लिखेंगे किससे डिवाइड किया, 4 से, रिजल्ट कितना आया 4, जो बच गया वो आयोटा का स्क्वायर, यानी जो रिमाइंडर है वो आयोटा का स्क्वायर प्लस 1, आयोटा की पावर क्या बन चुका है 25, ठीक है। अब देखो बच्चों, आयोटा की पावर 4 तो 1 की पावर 4 और आयोटा का स्क्वायर क्या होता है माइनस का 1 प्लस 1 अपॉन में आयोटा की पावर 25 का मतलब हुआ भाई 25 को अगर हम सॉल्व करेंगे 4 से तो 4 6 24 और रह गया 1। It means iota की पावर 4 की पावर 6 डॉट आयोटा की पावर 1 और इसका क्यूब। तो ये बन चुका है बच्चों, ये बन चुका है 1 की पावर 4 1 और ये माइनस का 1 1, आयोटा की पावर 4 बन गया 1 की पावर 6 और आयोटा के क्यूब, ये बन गया minus one plus one upon में भाई वन, वन की पावर 6 तो 1 ही रहेगा, तो इंटू में 1 आयोटा। और आपको अच्छे से पता है कि हमें ऐसे क्वेश्चन को रैशनलाइज करने की जरूरत पड़ती है, तो इसे अंदर ही अंदर रैशनलाइज कर दो, इसे अंदर ही अंदर क्या कर दो, रैशनलाइज कर दो, ठीक है। तो जब आप इसे रैशनलाइज करेंगे तो वो आपका रैशनलाइज होने के क्या बन जाएगा, minus one plus iota upon में आयोटा का square cube minus one plus iota और ये माइनस का 1, तो minus one plus minus minus iota का क्यूब। अब आप देख सकते हैं कि इसमें से अगर मैं माइनस कॉमन ले लूं तो सारी चीजें प्लस में हो जाएंगी, सारी चीजें किस में हो जाएंगी, प्लस में हो जाएंगी।
माइनस कॉमन ले लिया, सारी चीजें हो गई प्लस में। लेकिन जैसे ही मैं क्यूब खोलूँगा तो ये बन जाएगा माइनस का क्यूब माइनस ही होता है और वन प्लस में आयोटा का होल क्यूब। चलिए ओपन कीजिए, ए प्लस बी का होल क्यूब तो क्या होगा, one cube, one cube plus iota cube plus three A square B plus three A B square. तो ये तो रहेगा माइनस वन का क्यूब वन, हाँ जी, और ये आयोटा क्यूब होता है माइनस आयोटा, वन का square one into three iota, और ये रहेगा थ्री आयोटा का स्क्वायर माइनस वन, तो minus one minus iota three iota minus three, तो माइनस, हाँ जी, तीन में से एक गया माइनस दो, दो में से ये तीन में से एक गया प्लस का दो आयोटा, माइनस अंदर ले जाओगे तो plus two minus two iota, हमारा आंसर ये है। करो बच्चों, इस तरीके से करना था, एक सिंपल सा क्वेश्चन है। इसके बाद सेकंड बच्चों, आज तक कभी एग्जाम में आया नहीं तो इसलिए मैंने कभी जरूरी नहीं समझा, लेकिन अगर आपके स्कूल में इसको इंपॉर्टेंट बताते हैं तो मुझे बता दीजिएगा, मैं फिर कभी दोबारा करा दूँगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड आप आराम से कर सकते हैं। फाइव आपको करवा चुका हूं, सिक्स सेवन एट और नाइन ये बच्चों आपका एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन जिसमें d is equal to less than zero आने वाला केस है, वो मैं करवा चुका हूं पहले ही। अब हम करेंगे question number ten, question number ten. तो देखेंगे बच्चों, क्वेश्चन नंबर टेन देखेंगे। If z1 बराबर टू माइनस आयोटा, z2 बराबर वन प्लस आयोटा, तो हमें फाइंड फाइंड करना है मोड में z1 plus में z2 plus one upon z1 minus z2 plus one. यही है ना फाइंड? ठीक है जी, करते हैं, क्या दिक्कत है। तो लो भाई, z1 plus z2 plus one upon z1 minus z2 plus one, हमें बच्चों ये फाइंड करना है। ठीक है, हम लोगों को ये फाइंड करना है। एक मिनट बच्चों, हाँ जी बच्चों, तो हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर का क्वेश्चन कर रहे थे, कौन सा क्वेश्चन नंबर टेन। ठीक है, चलिए शुरू करते बच्चों। हाँ जी, तो Z1 आपके पास क्या है, टू माइनस आयोटा, Z2 आपके पास क्या है, वन प्लस आयोटा, सही बात है, कोई दिक्कत, और साथ में plus one upon Z one क्या है, टू माइनस आयोटा, ये क्या है, minus one plus iota plus one. चलिए सॉल्व करेंगे, two minus iota plus one plus iota plus one, two minus iota, ये क्या करेगा, माइनस वन माइनस आयोटा। अब जो कटे काटो, जो नहीं कटे छोड़ो, आयोटा से iota cancel, two plus one plus ये वन, तो थ्री प्लस वन फोर अपॉन, अब कुछ कट रहा है भाई, वन से वन कट रहा है, ये आ गया आपका टू माइनस, क्या हो जाएगा, टू माइनस माइनस और ये माइनस का टू आयोटा। अब क्या करेंगे, टू इसमें से कॉमन ले लीजिए, वन माइनस आयोटा बचेगा और इससे काट देंगे टू, हाँ जी इसे काट देंगे, क्या बचेगा टू, मोड के अंदर टू वन माइनस आयोटा। अब आपको पता ही है रैशनलाइजेशन में हम लोग एक्सपर्ट हैं, तो क्या करेंगे, one plus iota one plus iota, तो ये बन जाएगा आपका टू वन प्लस आयोटा, और ये a minus b a plus b, तो ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, यानी two one plus iota, one का स्क्वायर वन, आयोटा का स्क्वायर क्या होगा, माइनस का one, two one plus iota two, two से टू कट गया और हमारा आंसर मोड के अंदर वन प्लस आयोटा और बाहर निकल के भी क्या रहेगा, वन प्लस आयोटा। करो बच्चों, कीजिए इसको। सॉरी सॉरी सॉरी, हमें तो रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, ये निकालना है। हाँ जी, तो हमारे पास ये आ गया। अब सॉरी गड़बड़, क्योंकि मैंने यहीं छोड़ दिया, क्योंकि कॉम्प्लेक्स नंबर के अंदर मोड का मतलब सिर्फ यही नहीं होता, मोड का मतलब होता है मॉडुलस निकालना। मोड का मतलब क्या होता है? मॉडुलस निकालना। और आप अच्छे से जानते हैं मॉडुलस निकलता है A square plus B square. A की जगह पे है वन का स्क्वायर और बी की जगह पे आयोटा के आगे कौन है, वन का स्क्वायर, तो वन प्लस वन और अंडर रूट हो गया टू। निकालो बच्चों आंसर, क्योंकि कॉम्प्लेक्स नंबर में मोड में क्या आता है, मॉडुलस। चलिए कीजिए। इलेवेंथ क्वेश्चन बच्चों मैंने करा दिया था, क्वेश्चन नंबर हम करेंगे ट्वेल्थ। जल्दी से इसको नोट करो फटाफट, फिर हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ इसको नोट कीजिए। चलिए बच्चों देखेंगे, आपके पास क्वेश्चन है, कह रहा है कि लेट, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखेंगे, कह रहा है जेड वन की वैल्यू है टू माइनस आयोटा और जेड टू की वैल्यू है माइनस टू प्लस आयोटा। तो कह रहा है फाइंड पहला R E Z one Z two upon में कॉन्जुगेट ऑफ जेड वन और two I am one upon में जेड वन जेड वन का कॉन्जुगेट, ये बोला है। तो सिंपल है। अरे भाई आर ई का मतलब है, आर ई का मतलब है कि आपको यहाँ पे जो भी कॉम्प्लेक्स नंबर मिलेगा उसका रियल नंबर लिखना है, और I am का मतलब है कि जो भी आप यहाँ पे कॉम्प्लेक्स नंबर निकालोगे उसका आपको इमेजिनरी नंबर लिखना है। तो चलिए शुरू करते हैं पहला पार्ट, फर्स्ट पार्ट। हाँ जी, आर ई जेड वन, ठीक है, जेड वन या आर ई छोड़ो, सीधा पहले सॉल्व करो। Z one Z two Z one का कॉन्जुगेट, हाँ जी, Z one two minus iota और Z two minus two plus iota, ठीक है, तो ये क्या बन जाएगा, और Z one two minus iota के ऊपर बार, ठीक है, माइनस इसमें से कॉमन ले लो तो माइनस बाहर आके टू माइनस आयोटा, इसमें से कॉमन लिया ध्यान रखना, तो ये बन जाएगा टू माइनस आयोटा। कैसे, माइनस इसमें से कॉमन लिया तो माइनस वाली चीज प्लस में और प्लस वाली चीज माइनस में, कॉन्जुगेट हटाऊँगा लगेगा प्लस। अब ये दोनों सेम बन गए, तो भाई मल्टीप्लाई कर दो, लगे हाथ, टू की टू से फोर, टू की आयोटा से माइनस टू आयोटा, आयोटा की टू से माइनस टू आयोटा, माइनस की minus plus iota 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 square, और ये बनेगा टू प्लस आयोटा। अब क्या करेंगे, माइनस चार, दो और दो, माइनस का चार आयोटा प्लस आयोटा स्क्वायर, तो यानी क्या बन जाएगा माइनस का वन, ठीक है जी, और ये टू प्लस आयोटा माइनस चार, हाँ भाई चार माइनस एक और माइनस का चार iota upon two plus iota. अब यहां करते हैं, चार में से एक गया तीन, पहले माइनस तीन माइनस चार आयोटा अपॉन दो प्लस आयोटा। अब क्या करेंगे, माइनस अंदर लेके जाओ, माइनस अंदर लेके जाएंगे, माइनस तीन प्लस चार आयोटा अपॉन दो प्लस आयोटा, और क्या कर देंगे रैशनलाइज, क्या कर देंगे रैशनलाइज कर दो भाई, माइनस तीन प्लस चार आयोटा दो minus iota A plus B का A, A plus B A minus B A square minus B square करो, दो को इससे माइनस छः माइनस माइनस प्लस का तीन आयोटा प्लस चार दुनिया आठ आयोटा माइनस चार आयोटा का स्क्वायर, चार माइनस आयोटा का स्क्वायर कितना हो जाएगा माइनस का वन, हाँ जी माइनस छः प्लस ग्यारह आयोटा चार आयोटा का स्क्वायर माइनस वन, चार प्लस एक, चार प्लस एक, ठीक है बच्चों, चार प्लस एक। अब क्या है, अब क्या है, हाँ जी, तो ये माइनस माइनस प्लस, तो यानी कि माइनस का छः प्लस का चार प्लस ग्यारह आयोटा अपॉन चार प्लस और एक कितना हो गया पांच, चार में से छः, छः में से चार गया माइनस का दो प्लस ग्यारह आयोटा बटा पांच, सेपरेट कर दो, आपका आंसर आपके सामने, ये आंसर है बच्चों। तो अब हमें पूछ रहा है आपसे कि रियल नंबर बताओ इसका। नाउ हमसे पूछा क्या है कि इसका रियल बताओ कि रियल क्या है। तो बस ठीक है जी, रियल कितना है माइनस का दो बटा पांच है, ये आंसर है आपका, ये आपका क्या है आंसर है। और इसी तरीके से बच्चों आप आईएम के ये वाला हिस्सा सॉल्व कर लेंगे और सॉल्व करके जो भी आयोटा वाला हिस्सा बचेगा वो आपका क्या होगा, इमेजिनरी नंबर होगा। वो आपका क्या होगा, इमेजिनरी नंबर। इसको नोट करो, फिर कहोगे तो इमेजिनरी नंबर भी करा देंगे। इसको नोट कीजिए।
ठीक है, लो जैसे अगर मान लो I am भी निकाल ही देता हूं मैं, I am भी डायरेक्ट निकाल देता हूँ, वन अपॉन में जेड वन और जेड वन के ऊपर कॉन्जुगेट। तो देखो हाँ जी, अगर मैं इसको सॉल्व करूं नाउ, इसको सॉल्व करूं तो क्या बनेगा ये वन अपॉन जेड वन कितना है, टू माइनस आयोटा, और टू माइनस आयोटा के ऊपर कॉन्जुगेट, तो टू माइनस आयोटा और ये टू प्लस आयोटा, तो ए का स्क्वायर चार, आयोटा का स्क्वायर वन अपॉन चार, आयोटा का स्क्वायर क्या होगा बच्चों, माइनस का वन, ये बनेगा वन अपॉन में फोर प्लस वन, तो ये वन अपॉन फाइव, तो आयोटा तो कुछ बना ही नहीं, तो इसका मतलब प्लस जीरो आयोटा, तो इसका मतलब अगर हम I am की बात करें, इमेजिनरी वाले की बात करें इसमें, तो क्या आएगा आंसर जीरो। क्या आएगा जीरो। लिख लो, बहुत सिंपल सा है, बहुत सिंपल है, ठीक है। चलिए देखिए अब आता है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। बच्चों आपसे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में कहा गया है कि find the real number x and y, x और वाई रियल नंबर फाइंड करो if, if x minus y iota three plus five iota is the conjugate of minus six minus twenty four iota. देखो ये बात आपको पहले से ही दी गई है कि ये जो पूरा कॉम्प्लेक्स नंबर का हिस्सा है ये इसका कॉन्जुगेट है। आपसे ये बोला गया है कि ये पूरा जो हिस्सा है, ये पूरा हिस्सा इज कॉन्जुगेट ऑफ दिस, और कॉन्जुगेट ऑफ दिस का मतलब इसकी पूरी मल्टीपल इसके कॉन्जुगेट के बराबर है। ठीक है जी, एक्स और वाई फाइंड करना है तो करो, एक्स को थ्री से थ्री एक्स, एक्स को फाइव से फाइव एक्स आयोटा, वाई को इससे minus three y iota, y को इससे minus five y iota square और माइनस सिक्स। कॉन्जुगेट हटाओगे तो बीच में लगेगा प्लस। अब ऐसी गलती गलती से भी मत कर देना कि इसको तुम प्लस का कर दो, कॉन्जुगेट हटने में बीच का साइन चेंज होता है। ठीक है, चलिए अब क्या करना है, थ्री एक्स इन दोनों में भाई इसका तो क्या बनेगा माइनस फाइव आयोटा का स्क्वायर माइनस वन, इन दोनों में तो आयोटा कॉमन आएगा ही आएगा, तो five x minus three y और iota common minus six plus twenty four iota. भाई ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, तीन एक्स प्लस पांच वाई, अब अगर गौर से देखोगे, अगर गौर से देखोगे तो कंपेयर तो ऐसा ही हो रहा है, आयोटा वाले को आयोटा वाले से, बिना आयोटा वाले को बिना आयोटा वाले से, बाय कंपेयरिंग। तीन एक्स प्लस पांच वाई बराबर माइनस छह इक्वेशन फर्स्ट, और पांच एक्स माइनस तीन वाई बराबर चौबीस इक्वेशन सेकंड। ठीक है, चलिए तो सॉल्व कर देंगे, solve equation first and second. अरे एलिमिनेशन मेथड पढ़ा है ना आप लोगों ने, टेंथ क्लास की बात है ये। चलिए सॉल्व करेंगे, तो कैसे सॉल्व करते हैं पता ही है, जिसके साइन अपोजिट हो उनको इक्वल कर दो, ज्यादा आसान रहता है। तो इसके डिजिट को इसके मल्टीप्लाई, इसके डिजिट को इससे मल्टीप्लाई, थ्री से करेंगे क्या बनेगा, nine x fifteen y minus eighteen, five से करेंगे ट्वेंटी फाइव एक्स फिफ्टीन वाई, चौबीस पंजे एक सौ बीस। ठीक है जी, तो ये कट गया, पच्चीस और नौ कितने होते हैं भाई, पच्चीस और नौ होते हैं थर्टी फोर एक्स, एक सौ बीस में से अठारह गया एक सौ दो, चौंतीस तिया एक सौ दो, यही होता है बच्चों। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, थर्टी फोर एक्स बराबर वन हंड्रेड टू, तो थर्टी फोर थ्री जा कितना आता है बच्चों, वन हंड्रेड टू, तो एक्स की वैल्यू आ गई three. Put x in equation first, equation first क्या है, थ्री एक्स प्लस पांच वाई बराबर माइनस सिक्स, तो थ्री एक्स की value three, five y minus six, तीन तिया नौ, पांच वाई माइनस छह, प्लस का नौ वहां जाके क्या हो जाएगा, माइनस का। बच्चों माइनस छह माइनस नौ, माइनस माइनस प्लस का पंद्रह, पांच यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके क्या करेगा, डिवाइड, पांच एकम पांच, पांच तिया पंद्रह, तो यानी y की वैल्यू माइनस थ्री और x की वैल्यू थ्री। ठीक है बच्चों, करो करो, नोट कर लो इसको। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन भी खत्म। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन करा दिया था, अब मैं आपको करवाता हूं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। एक मिनट बच्चों वेट करना, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। हाँ जी, तो मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 15 ट्राई करने के लिए बोला था, बहुत इजी सा है, आप देख ही रहे हैं। ये देखो बच्चों, तो पता ये कैसे करना है, इसमें क्रॉस मल्टीपल चलता सारा, इसकी मल्टीप्लाई इससे, इसकी मल्टीप्लाई इससे, तो वन प्लस आयोटा का whole square, one minus iota का होल स्क्वायर, क्योंकि मल्टीपल हो रहा है। और ये तो आपको पता ही है, ये तो ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं जिसके अंदर आपको मिल नहीं रहा A minus B A plus B. इसको सॉल्व करो, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B minus, same scene इसके साथ करेंगे, A square plus B square minus two A B, कोई दिक्कत, A minus B A plus B, A square minus B square, एक का स्क्वायर एक, आयोटा का स्क्वायर माइनस वन, डायरेक्ट लिख सकता हूं टू आयोटा माइनस वन का square one, iota square minus one minus two iota upon one का square one, iota square minus one, one से वन कट गया, वन से वन कट गया, बचा क्या, two iota minus minus plus two iota, one plus one two, minus minus plus, ऊपर से two two four iota, one plus one two, cancel out कर दो, टू आयोटा आ गया। लेकिन अगर मैं इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म लिखूं, अगर मैं इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म लिखूं तो जीरो प्लस टू आयोटा बनेगा, जी बिल्कुल बनेगा। अब मुझे क्या निकालना है, अगर मैं इसे लेट जेड के बराबर करके चलता, लेट किसके बराबर करके चलता, जेड के, तो अगर मुझे नाउ मॉडुलस निकालना है, modulus of complex number, मॉडुलस ऑफ complex number अगर मुझे करना है तो modulus of z under root a square plus b square, बहुत नकली चीज है, ठीक है। तो यानी कि हमने क्या देखा, modulus of z under root a, a कौन है, जीरो, जीरो का स्क्वायर जीरो ही होता है। बी, बी कौन है, टू, तो टू का square, it means zero square zero, two square four, zero plus four four, four is the root, square root of two, it means modulus of z is two. ठीक है भाई, करो सॉल्व इसको फटाफट, करो सॉल्व। एक क्वेश्चन और रह गया, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन करा चुका हूं, एटीन, एक लास्ट क्वेश्चन और, एक लास्ट क्वेश्चन और। नोट हो गया? चलो वीडियो पॉज करना है और नोट करना है, ठीक है। ये माइनस प्लस है, माइनस प्लस की चीजें मत बोलना सर आप थोड़ा फास्ट चला रहे हो। फिर भी एक एक चीज देख लो, यहाँ पे क्लियर कर दिया मैंने कि कौन माइनस है कौन प्लस है। चलिए लास्ट क्वेश्चन टू गो। कह रहा है आपसे eighteenth question, find the number of non zero integral solution of the equation. बच्चों आपको इक्वेशन दी गई है क्वेश्चन नंबर एटीन में, मॉडुलस ऑफ वन माइनस आयोटा की whole power x is equal to two की पावर एक्स, ये दिया गया है बच्चों, ठीक। अब देखो अगर ये चीज दी गई है तो आपको आगे कुछ भी फालतू सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, आपको आगे कुछ भी फालतू सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। कैसे किया जाए, अरे सॉरी सॉरी अभी तो और क्वेश्चन है, उन्नीस बीस भी है, करेंगे। देखो बच्चों ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करना सेकंडों का काम होता है। कैसे, मैंने आपको क्या सिखाया है कि भाई जब भी कॉम्प्लेक्स नंबर के आगे आपको मोड दिखाई दे जाए तो मॉडुलस निकालने का तरीका under root a square plus b square होता है, बिल्कुल होता है। तो अंडर रूट ए स्क्वायर मतलब वन का square plus b square, b की जगह पे कौन है, माइनस वन का स्क्वायर, और इस पूरे की पावर क्या बन जाएगी जल्दी बता दो, एक्स बन जाएगी। क्या बन जाएगी, एक्स, क्योंकि ये जो हिस्सा है मोड वाला मैंने इसको ये बना दिया, ठीक है, क्योंकि हम जानते हैं कि मॉडुलस का रिजल्ट यही होता है, दो की पावर एक्स अंडर रूट वन का स्क्वायर वन माइनस वन का स्क्वायर भी वन। अब ये रूट रूट टू की पावर एक्स बराबर टू की पावर एक्स। अच्छा अब मुझे एक सिंपल सी बात बताना, ये रूट का मतलब क्या होता है? रूट का मतलब होता है पावर वन बाय टू।
रूट का मतलब क्या होता है? पावर वन बाय टू। और आपको अच्छे से पता है कि जब टू की पावर m और बाहर n हो तो इसको हम लिखते हैं टू एम इंटू एन। ये बात आपको अच्छे से पता है, अगर ये रिलेशन याद है तो आप बड़े आराम से क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। ये कहाँ पढ़ा था हमने? नाइन्थ क्लास में, कि टू की पावर m अगर बाहर n हो तो टू टू की पावर m into N हो जाता है। तो it means हम क्या करेंगे बच्चों, टू वन बाय टू का x से मल्टीप्लाई करेंगे x बाय टू और ये टू एक्स। अब आपको अच्छे से पता है कि जब बीच में इक्वल हो और बेस सेम हो तो पावर भी क्या होती है? सेम। फिर से सुनेंगे, बीच में इक्वल हो, दोनों के नीचे का बेस सेम हो, बीच में इक्वल हो, दोनों के नीचे का बेस सेम हो, बीच में इक्वल हो, दोनों के दोनों के नीचे का बेस सेम हो, तो it means power are same. Power भी क्या होंगी? सेम हो जाएँगी। ठीक है, पावर भी क्या हो जाएँगी? सेम हो जाएँगी। तो बस आपको यहाँ से इसकी क्या निकालनी है भाई, आपको इसकी यहाँ से वैल्यू निकालनी है, आपको यहाँ से इसकी वैल्यू निकालनी है कि वैल्यू किस प्रकार की आएगी। तो ठीक है, टू यहाँ पे डिवाइड कर रहा, वहाँ जाके मल्टीप्लाई करेगा टू एक्स, प्लस का एक्स वहाँ जाके क्या करेगा जल्दी बता दो, माइनस, तो जीरो, टू एक्स में से एक्स गया तो जीरो, यानी एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? जीरो। काम खत्म। ठीक है, काम खत्म कीजिए। इसको नोट करो। फिर एक क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखो, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कह रहा है one plus iota one minus iota की पावर अगर m है वन के बराबर तो बताओ m की वैल्यू क्या हो सकती है। तो बताओ m की वैल्यू क्या हो सकती है। बहुत सिंपल, सबसे पहले हम अपनी टेंशन खत्म करेंगे। कौन सी टेंशन? इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट, और हमें अच्छे से पता है कि स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, रैशनलाइजेशन कीजिए। A plus B A plus B multiply करेंगे whole square, A minus B A plus B, A का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। ठीक है, चलिए अब इसको करेंगे, इसको खोलिए, ए प्लस बी का whole square, A square plus B square plus two A B, one का square one, iota square minus one की पावर एम बराबर वन, वन का स्क्वायर वन, आयोटा का स्क्वायर माइनस वन, क्योंकि प्लस माइनस माइनस ही होता है, two iota upon one minus minus plus one की पावर एम बराबर वन, वन से वन बच्चों कैंसिल, अब क्या बचेगा? बचा ऊपर टू आयोटा अपॉन नीचे वन प्लस वन, टू की पावर एम बराबर वन, कैंसिल आउट। क्या बना दो भाई? आयोटा की पावर एम बराबर वन। अब देखो मोस्टली बच्चे ये देखते ही कहेंगे क्या सर क्या है अब बताना क्या आ गया। तो बच्चों आपको कुछ करना ही नहीं था, आपको सबसे पहले ये सिंपल सी चीज सॉल्व कर लेनी थी, सिंप्लीफाई। अब मुझे बस इतना बता दो आयोटा के किस रिलेशन पर आंसर वन होता है। तो भैया आयोटा की पावर जब फोर होता है, आयोटा की पावर जब फोर होता है तो वन होता है, सही बात है। तो क्या मैं वन को आयोटा की पावर फोर लिख सकता हूं? जी बिल्कुल लिख सकता हूं, क्योंकि आयोटा की पावर फोर क्या होता है? वन होता है। तो बेस सेम तो पावर भी सेम, अभी अभी पढ़ा है, बेस सेम तो पावर भी सेम, तो एम की वैल्यू चार, बेधड़क आंसर है। सिंपल है कि नहीं? अब मैं चाहूंगा बच्चों कि आप क्वेश्चन नंबर 19 ट्राई करेंगे और 17 ट्राई करेंगे, ठीक है। 19 ट्राई करेंगे और 17 ट्राई करेंगे। हो जाता है तो ठीक, नहीं होता है तो नेक्स्ट क्लास में बच्चों मैं आपको ये बाकी के बचे हुए क्वेश्चंस भी करवा दूंगा, ठीक है। वैसे मुझे एक क्वेश्चन और है जो करवाना है इंपॉर्टेंट, लेकिन वो अभी नहीं करवाऊंगा, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है तो वो एग्जाम के टाइम पे, एग्जाम से टाइम से पहले करवाया जाएगा, ठीक है, क्योंकि थोड़ा सा अलग किस्म का है इस वजह से। बाकी एनसीईआरटी मैंने आपकी पूरी कवर करा दी, दो क्वेश्चन आपको करने के लिए दिए हैं, करके देखिए, हो जाए तो ठीक, नहीं तो फिर मैं करवाऊंगा ही, ठीक है। मुझे अपना डाउट लिख के भेज दीजिएगा। और वेडनेसडे को आप लोगों का क्या है भाई, टेस्ट है, तो रेडी कर लीजिए, वेडनेसडे को टेस्ट में मिलेंगे फिर। और इसको अच्छे से नोट कीजिए अपनी फेयर कॉपी में, और बाकी कोई डाउट हो तो मेरे WhatsApp नंबर में मुझे मैसेज करके बताइए कि क्या डाउट है, ठीक है। चलिए बाय।